साथियों तीन तलाग जैसी कूप्रथाओं ने कैसे मुस्लिम बेटियों को पूरे परिवार को अशुरक्षित कर दिया था ये सब जानते हैं और जो दावा करते हैं कि वो तो परिवार वाले हैं उसमें बुरा क्या है हम परिवार वाले है इसलिए परिवार का दुख जानते हैं मैं जड़ा गोर परिवार वादियों से पूछता हूँ आप अगर परिवार के इतने गुणगान गाते हो तो आपको ये मेरी मुस्लिम बेटियों के दर्द की चिंता क्यों नहीं हुई मेरी मुस्लिम बेटियों बहनों को छोटे छोटे बच्चे ले करके पिता के गर लोटना पढ़ता था तम तुम्हें परिवार का दर्द क्यों समझ नहीं आया हम परिवार वाले नहीं है लेकिन हर परिवार के दर्द को पहचांगते है क्योंकि पूरा हिंदुस्तान हमारा परिवार है पूरा उत्तरप्रदेश मेरा परिवार है आप सब मेरे परिवार के हैं आपने वोट मेंक की वज़ा से इन लोगों ने मुस्लिम बेटियों के जीवन की पहाड जैसी दिक्कतों को देखने की भी फुर्सत नहीं थी नजर अंदाज कर दिया ये हमारी ही सरकार है जिसने इन मुस्लिम बेहनों को तीन तलाग के दुस चक्र से मुक्त किया है और साथियों आप ये भी समझिये कुछ लोग बहुत बड़ी गलती करते है ये सिरफ बेटियों को सुरक्षा देता है ये उन मुस्लिम बेटियों के पिता को भी सुरक्षा देता है ये मुस्लिम बेटियों के भाई को भी सुरक्षा देता है इन मुस्लिम बेटियों की माता को भी सुरक्षा देता है क्योंकि बड़े अर्मानों के साथ बेटी की शादी करा करके ससुराल बेच दे माबाप जीवन में कितना बड़ा आनंद और संतोस होता है लेकिन वोही बेटी पांच-दस साल के बाद तीन तलाग तीन तलाग सुनके जब घर लोटाती है आप कल पना कर सकते हैं उस बेटी के बाप पर कितनी बित्ती होगी उस बेटी के माप पर कितनी बित्ती होगी उस बेटी के भाई को कितना दर्द होता होगा तुम परिवार वाले हो अरे तुम्हें तो इस दर्थ का पता चलना चाहिए था तुम्हें नहीं चला क्योंकि तुम्हें सरफ बैलेट बॉक्सी दिखता है तुम्हें किसी की जिन्दगी नहीं दिखती है